Hello and welcome to civil engineering quick solution. तो आज मैं आपको दिखाऊंगा बेरिंग्स कैसे हम सेट करते हैं जो पियर कैप के ऊपर। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने क्या किया था, पाइलिंग करी थी, पाइलिंग की वीडियो मैंने डाली थी। उसके बाद हमने पियर डाले थे, पियर के बाद हमने पियर कैप डाली और अब हम पहुँच चुके हैं बेरिंग पे, यानी कि बेरिंग के बाद हम ये गडर लॉन्च करेंगे यहाँ पे। तो ये जो आप देख रहे हो स्क्रीन पे, ये बेरिंग लगी हुई है, यहाँ पे हम छः बेरिंग यूज़ कर रहे हैं एक साइड में। तो इन बीरिंग्स के बारे में आपको पता होगा, आपने पढ़ा होगा पहले कि जो जो Fixed bearing होती है या फिर जो रोलर होता है, तो ऐसे करके काफ़ी तरह की बीरिंग्स हमारे पास होती हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा कि हम कौन-कौन सी यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, हम चेयर बनाते हैं। चेयर हम बोलते हैं, हम चार सरिये लेके उनको टोटल टोटल स्टेशन के साथ लेवल उनके मार्क कर लेते हैं। उनको अच्छे से मार्क करके फिर हम एक चेयर बनाते हैं चार सरियों की, उसके ऊपर हम बीरिंग रखते हैं। तो ये जो गर्डर आप देख रहे हो ये हम लॉन्च करेंगे, इसकी वीडियो भी मैं आपको दिखाऊंगा जल्दी। तो यहाँ पे हमने छः बेरिंग लगाई हैं, तो अभी भी काम चल रहा है। और ये दूसरी तरफ मैं आपको दिखाऊं तो ये दूसरी तरफ जो पियर है हमारा, इसके ऊपर हमने बेरिंग पियर कैप के ऊपर लगा दिए हैं, शटरिंग कर दी है इनकी, सिर्फ इसका कंक्रीट होना बाकी है। तो इस तरफ हमारे पास अभी काम चल रहा है, तो इस तरफ हमने काम कंप्लीट कर लिया है। तो इन बीरिंग्स के ऊपर फिर जो हमारे गडर जो हैं वो रखे जाएंगे। तो ये रेलवे पोर्शन है, जैसे कि आपको पता है कि रेलवे पोर्शन में स्टील के गडर हम यूज़ करते हैं, इसीलिए हमने जो स्टील के गडर यहाँ पे मंगवाए हुए हैं वो हम यहाँ पे लॉन्च करेंगे। तो बात करते हैं बीरिंग की। तो बीरिंग में जैसे कि आपको पता है कि कई तरह की बीरिंग होती है हमारे पास, जैसे कि Fixed bearing होगी, जैसे कि जिसकी जो मूवमेंट होती है लॉन्गिट्यूडनल या ट्रांसवर्स जो मूवमेंट होती है वो बीरिंग हमारे पास होती है, और हिंज होती है। कई तरह के हम जो यूज़ करते हैं अलग-अलग कंडीशन के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे सबसे पहले जो आप देख रहे हो, यहाँ पे ये जो कटर वगैरह हमने लगाए हुए हैं, जिसके साथ हम जो जो स्टील को, जो सरिये को काट के यहाँ पे इनको फिक्स कर रहे हैं। तो ये दूसरी तरफ का मैं आपको दिखाता हूँ, ये दूसरी तरफ का पोर्शन है, अभी यहाँ पे काम पेंडिंग है। तो यहाँ पे ये जो हमारी क्रॉस प्लेट्स पड़ी हैं जिनको हम बाद में गर्डर्स के ऊपर लगाएंगे, ये भी मैं आपको सब बाद में दिखा। तो ये आप देख रहे हो यहाँ पे हमने क्या किया है, लेवल के साथ हम इसका लेवल चेक करते हैं बीरिंग्स का। जैसे कि आप देख रहे हो जीरो जीरो लेवल होना चाहिए बीरिंग का, तभी हम इसके ऊपर गर्डर रखेंगे। तो ये जो बीरिंग आप देख रहे हो ये है Fixed bearing. इसके बारे में इसकी डिटेल इसके ऊपर लिखी हुई है, ये मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि आप देखोगे Fixed bearing यहाँ पे लिखा हुआ है। तो ऐसे करके हमने अलग-अलग तरह की बीरिंग्स इसमें लगाई हुई हैं। तो ये भी मैं नेक्स्ट आपको दिखाता हूँ, ये भी Fixed bearing है जो कि जो कि इसके ऊपर डिटेल भी इसकी लिखी हुई है। तो ये आप देख सकते हो Fixed bearing. तो ऐसे करके हम अलग-अलग तरह की बीरिंग इसके अंदर हम यूज़ कर रहे हैं। ये जो आप नीचे की जो देख रहे हो पोर्शन, तो यहाँ पे हम चेयर बनाते हैं और चेयर बना के इस बीरिंग को सेट करके उसके बाद इसमें जो आप गोल गोल देख रहे हो इसको बोलते हैं स्लीवेज। तो ये स्लीवेज इसके अंदर हम लगाते हैं, नट के साथ इनको टाइट कर देते हैं, फिर इसको हम बाद में वेल्ड कर देंगे जब हम अच्छे से हमारा लेवल फाइनल हो जाएगा, यानी कि हमारा लेवल होना चाहिए। तो ये आप देखोगे यहाँ पे चेयर अभी बना रहे हैं नीचे, चेयर बना के बीरिंग इसके ऊपर रख दी है और अब आगे क्या चल रहा है, जो हम स्लीवेज है जो हमारे उसको हम इसके अंदर लगा रहे हैं। ये आप देखोगे स्लीवेज जो ये जो ये गोल गोल ये नट के साथ इनको हम लगाते हैं इसके ऊपर। तो चार सरिये के साथ हम चेयर बनाते हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था। तो यहाँ पे वेल्डिंग के साथ हम इनको फिक्स कर रहे हैं। ये आप देखोगे नट बोल्ट के साथ इसको टाइट कर देते हैं। उसके बाद बाद में इनको हम जो है वेल्डिंग करके पूरा अच्छे से फिक्स कर देते हैं। ये जो ये सरिया जैसे आप देख रहे हो, ये वाला और ये दूसरी तरफ वाला, ऐसे करके हमने चार सरिये लगा के चारों साइड में एक एक सरिया लगा के उसके ऊपर लगा के दो दो सरिये वेल्ड करके फिर ये हमने बीरिंग रखी है इसके ऊपर। बीरिंग को उसके साथ वेल्ड कर देते हैं और बाद में हम स्लीवेज इसके अंदर लगाते हैं। तो ये जैसे हमारे पास एक और बीरिंग है जिसकी की जिसकी मूवमेंट जो है वो ट्रांसवर्स डायरेक्शन में होगी, ये आप देख रहे हो। ये जो बीरिंग है इसके ऊपर ये मार्क किया हुआ है जैसे एरो, तो ये ट्रांसवर्स डायरेक्शन में ये मूव करेगी बीरिंग। तो जब इनकी लॉन्चिंग होगी, जब हम गडर यहाँ पे लॉन्च करेंगे तब भी मैं आपको पूरा दिखाऊंगा। ये जो चेयर है जिसकी मैं बात कर रहा था, चेयर बनती है, ये जो सरिये हैं जिनके साथ हम इसको फिक्स कर लेते हैं पहले, फिर बाद में इनमें स्लीवेजेस फिक्स करते हैं नट बोल्ट के साथ, जो कि आप होल देख रहे हो उसमें नट बोल्ट के ये होल है निचले वाले साइड। ऊपर वाले साइड तो हमारे जो गडर के हैं, ये ये गडर लगेगा ऊपर, तो गडर के साथ इसको हम टाइट कर देंगे। ये भी जो आप बीरिंग देख रहे हो ये भी सेम ही बीरिंग है और इसका लेवल आप देखोगे जीरो जीरो लेवल हम इसके अंदर कर लेते हैं। अगर थोड़ा बहुत इसमें कुछ फ़र्क रहे तो हम जब तक लेवल हमारा जीरो जीरो नहीं होता तब तक हम इसको नहीं हम यूज़ करते, गडर इसके ऊपर नहीं लॉन्च करते। तो हमारा लेवल बिल्कुल जीरो जीरो होना चाहिए। हम इसका लेवल चेक करते हैं before after after and before launching. तो ये यहाँ पे हमने बीरिंग्स अलग अलग तरह की यूज़ की हुई हैं। अब मैं आपको दिखाऊंगा स्लीवेजेस। ये जो गडर आप देख रहे हो दूसरी तरफ गडर पड़े हैं, इनको हम लॉन्च करेंगे इस स्पैन के ऊपर, टोटल स्पैन के ऊपर। ये है जो जिनकी बात मैं करता हूँ स्लीवेज। तो यहाँ पे नट बोल्ट ऐसे लगा होता है और ये नीचे से पूरे एकदम हार्ड होते हैं, यानी कि काफ़ी भारी होता है ये। इसको हम जो है बीरिंग में लगा देते हैं नट बोल्ट के साथ और बाद में इनको वेल्ड कर देते हैं वेल्डिंग के साथ, यानी कि सरिये के सरिये लगा के इसमें इसको वेल्ड कर देंगे, यानी कि पूरी तरह से ये जो सरियों के साथ अटैच हो जाएगा अच्छे से। तो ये हमारे पास काफ़ी यहाँ स्लीवेजेस पड़े हैं। तो ये मैं आपको थोड़ा दूसरा जो व्यू दूसरी तरफ का है, जो हमने बीरिंग लगा दिया है, लगाने के बाद जो शटरिंग कर दिया है, वो दूसरी तरफ काम चल रहा है अभी। लेकिन इस वाले पियर पे हमने क्या किया है, जो बीरिंग लगा के उनको फिक्स करके इनका लेवल ओके है, बिल्कुल जीरो जीरो लेवल है। लेवल चेक करके फिर हम इसमें क्या करेंगे, अब कंक्रीट कर डालेंगे इसमें, यानी कि कंक्रीट डाल के इनको फिक्स कर देंगे प्रॉपरली। फिर इसके ऊपर हम क्या करेंगे, एक प्लेट लगाएंगे इस बीरिंग के ऊपर, प्लेट लगा के जो वो गडर है हमारे उनके साथ इसको वेल्ड कर देंगे अच्छे से।
वो भी मैं आपको दिखा दूंगा बाद में। तो यहाँ पे हमने शटरिंग लगा दिया है अपनी छः की छः बीरिंग की शटरिंग लगा के बस इनकी कास्टिंग होनी है। कास्टिंग हम साथ में ही करेंगे दोनों की, इसलिए इनको अभी रोका हुआ है। तो कास्टिंग के बाद जब इसमें प्लेट लगाएंगे और जब इसको लॉन्च करेंगे तो मैं सारी वीडियो आपको अच्छे से दिखाऊंगा। ये हमारे ये गडर हैं जो स्टील के गडर हैं, जैसे मैंने आपको बताया railway portion. I hope video आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching.